नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। एक बार फिर से आज हम आपके सामने यूरिक एसिड का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, जिसमें हम आज जानेंगे कि जिन लोगों को हाई यूरिक एसिड की प्रॉब्लम रहती है, उन लोगों को कौन सा ड्राई फ्रूट खाना चाहिए और कौन सा ड्राई फ्रूट अवॉइड करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से आप मेरा वीडियो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको नई नई वीडियोस आसानी से मिल सकें और आसानी से मिलने के लिए आपको बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि यूरिक एसिड बढ़ने पर आप सभी को बहुत सी ऐसे फल और सब्जियों को अवॉइड करना पड़ता है। बहुत सी ऐसी दालें होती हैं जिनको खाना चाहिए, कुछ दालें होती हैं नहीं खानी चाहिए और, और कुछ सब्जियां खानी चाहिए, कुछ नहीं खानी चाहिए। ठीक ऐसे ही सेम टॉपिक है आज का हमारा कि आपको कौन सा ड्राई फ्रूट खाना है और कौन सा अवॉइड करना है। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जिन लोगों का यूरिक एसिड बढ़ रहा है उनको कौन सा ड्राई फ्रूट खाना है, वो है अखरोट। देखिए दोस्तों, अखरोट उन लोगों के लिए वरदान है। वैसे तो अखरोट दिमाग के लिए, ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है, साथ ही साथ ये आपके इम्यून को भी बूस्ट करता है। लेकिन जिन लोगों का यूरिक एसिड बढ़ रहा है वो अखरोट का सेवन करें। और किस तरह से, आइए जानते हैं। आपने इसको डायरेक्ट नहीं खाना है। इसको खाने के लिए आपने एक रात पहले इसको भिगो के रख दें और सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। देखिए दोस्तों, ये जो अखरोट है वो आपके हड्डियों जोड़ों के लिए, खास करके यूरिक एसिड के लेवल को कम करने के लिए एक वरदान है। तो प्लीज़ आप ड्राई फ्रूट अगर खाना चाहते हैं तो अखरोट खाइए। और अब बात करते हैं कि कौन सा ड्राई फ्रूट आपने अवॉइड करना है, वो है रेजन्स यानी कि किशमिश। जी हाँ दोस्तों, ये जो किशमिश होते हैं इनमें एक प्यूरिन होता है जो कि बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। अगर आप इसका सेवन करेंगे, इसके सेवन से आपके शरीर का यूरिक का लेवल बढ़ सकता है। तो ऐसे में ये आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो रेजन्स होते हैं किशमिश, इनका सेवन बिल्कुल बंद करें, खास करके वो लोग जिनका यूरिक एसिड का लेवल हाई है, क्योंकि ऐसे में और ज़्यादा हाई होने की संभावना बनी रहती है। तो उम्मीद है दोस्तों आज का जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा। और इसी तरह से नई जानकारियों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाले नए वीडियोस के नए नोटिफिकेशन मिल सकें। तो प्लीज़।